जय हिंद दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं महत्वपूर्ण सवालों के बारे में। यदि आप इन सवालों के जवाब जानते हो तो कमेंट करके उसका जवाब जरूर बताएं और वीडियो को पूरा अवश्य देखें और Gk Pawan Official चैनल को सब्सक्राइब करें। पहेली नंबर एक, लड़कियों का वह कौन सा अंग है जो हर दो महीनों में बदलता रहता है? इसका सही जवाब होगा आईब्रो। पहेली नंबर दो, ऐसा कौन सा बाजा है जिसे हम बजा नहीं सकते हैं? इसका सही जवाब होगा दरवाजा। पहेली नंबर तीन, ऐसा कौन सा गेट है जिससे हम जा नहीं सकते हैं? इसका सही जवाब होगा कोलगेट। पहेली नंबर चार, ऐसा कौन सा काम है जिसे करने के बाद लड़की ठंडी पड़ जाती है? इसका सही जवाब होगा ठंडे पानी से नहाने के बाद। पहेली नंबर पाँच, औरत की रात में कितनी बार सेक्स करने की इच्छा होती है? इसका सही जवाब होगा दो से तीन बार। रोजाना ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ऑन कर दीजिए। पहेली नंबर छह, वह कौन सा जानवर है जो संबंध बनाते ही मर जाता है? इसका सही जवाब होगा नर मधुमक्खी। पहेली नंबर सात, किस देश में औरतों को बाजार से खरीदा जा सकता है? इसका सही जवाब होगा बुल्गारिया में। पहेली नंबर आठ, लड़कियों की ऐसी कौन सी चीज है जो पीछे से उठी हुई होती है? इसका सही जवाब होगा उसकी सैंडल। पहेली नंबर नौ, चाहे कितनी भी बार डालो पर लड़की कुछ नहीं बोलेंगी, बताओ क्या?
इसका सही जवाब होगा मोबाइल में बैलेंस। पहेली नंबर दस, किस जीव का खाना चुराकर मनुष्य खाता है? इसका सही जवाब होगा मधुमक्खी का। रोजाना ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ऑन कर दीजिए। पहेली नंबर ग्यारह, वह कौन सा डर है जो लड़कियों को खूबसूरत बना देता है? इसका सही जवाब होगा पाउडर। पहेली नंबर बारह, वह कौन सी चीज है जो अगर ना मिले तो लड़के हाथ से ही काम चलाते हैं? इसका सही जवाब होगा चम्मच। पहेली नंबर तेरह, औरतें अपने पति को अकेले में या रात को देना ज्यादा पसंद करती हैं, बताओ क्या? इसका सही जवाब होगा राय या सलाह। पहेली नंबर चौदह, ऐसा कौन सा काम है जिसे लड़के और लड़की नंगे होकर करते हैं? इसका सही जवाब होगा नहाना। पहेली नंबर पंद्रह, ऐसी कौन सी जगह है जहां पर पचास लोग जाते हैं और इक्यावन लोग वापस आते हैं? इसका सही जवाब होगा बारात। रोजाना ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ऑन कर दीजिए। आपका सोलह नंबर सवाल है, क्या खाने से आंखों की रोशनी बढ़ती है? आपका ऑप्शन है ए अंडा, बी गाजर, सी संतरा, डी पालक। आपका सही जवाब होगा बी गाजर। आपका सत्रह नंबर सवाल है, किस देश में सबसे ज्यादा मसालेदार खाना खाया जाता है? आपका ऑप्शन है ए भारत में, बी फ्रांस में, सी चीन में, डी थाईलैंड।
आपका सही जवाब होगा ए भारत में। आपका 18 नंबर सवाल है, किस देश का राष्ट्रीय फूल ट्यूलिप है? आपका ऑप्शन है A Netherland, B Italy, C Bharat, D Japan. आपका सही जवाब होगा ए नीदरलैंड। आपका 19 नंबर सवाल है, किस देश में पीले कपड़े पहनना बैन है? आपका ऑप्शन है ए दुबई में, बी मलेशिया में, सी जापान में, डी सिंगापुर में। आपका सही जवाब होगा बी मलेशिया में। आपका 20 नंबर सवाल है, महात्मा गांधी जी का चश्मा किस देश ने खरीदा था? आपका ऑप्शन है ए इंग्लैंड ने, बी रूस ने, सी चीन ने, डी अमेरिका ने। आपका सही जवाब होगा डी अमेरिका ने। रोजाना ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ऑन कर दीजिए। आपका 21 नंबर सवाल है, हिंदी बोलने वाली पहली रोबोट का क्या नाम था? आपका ऑप्शन है A Roshni, B Rashmi, C Kritika, D Sophia. आपका सही जवाब होगा बी रश्मि। आपका 22 नंबर सवाल है, दुनिया का सबसे महंगा सांप कौन सा है? आपका ऑप्शन है ए अजगर, B cobra, C blue python, D green tree python. आपका सही जवाब होगा डी ग्रीन ट्री पाइथन। आपका 23 नंबर सवाल है, कौन सा जीव है जो दूध और अंडे दोनों देता है? आपका ऑप्शन है ए कंगारू, बी हाथी, सी प्लेटिपस, डी मगरमच्छ।
आपका सही जवाब होगा सी प्लेटिपस। आपका 24 नंबर सवाल है, किस जीव का डीएनए मानव डीएनए के करीब होता है? आपका ऑप्शन है ए ऊंट का, बी कुत्ता का, सी बिल्ला का, डी चिंपांजी का। आपका सही जवाब होगा डी चिंपांजी का। आपका 25 नंबर सवाल है, भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? आपका ऑप्शन है A hockey, B cricket, C polo, D football. आपका सही जवाब होगा ए हॉकी। रोजाना ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ऑन कर दीजिए। आपका 26 नंबर सवाल है, एक तितली का जीवन काल कितने दिनों का होता है? आपका ऑप्शन है ए 10 दिनों तक, बी 12 दिनों तक, सी 18 दिनों तक, डी 15 दिनों तक। आपका सही जवाब होगा डी 15 दिनों तक। आपका 27 नंबर सवाल है, किस देश के लोग सांप का मीट खाते हैं? आपका ऑप्शन है ए भारत, बी चीन, सी जापान, डी अमेरिका। आपका सही जवाब होगा बी चीन। आपका 28 नंबर सवाल है, दुनिया का सबसे गर्म देश कौन सा है? आपका ऑप्शन है ए भारत, बी चीन, सी कुवैत, डी अमेरिका। आपका सही जवाब होगा सी कुवैत। आपका 29 नंबर सवाल है, किस खेल में येलो कार्ड का प्रयोग होता है? आपका ऑप्शन है A football, B cricket, C hockey, D tennis.
आपका सही जवाब होगा ए फुटबॉल। आपका तीस नंबर सवाल है, बासी चावल खाने से कौन सी बीमारी ठीक होती है? आपका ऑप्शन है ए कैंसर, बी कब्ज, सी शुगर, डी पथरी। आपका सही जवाब होगा बी कब्ज। रोजाना ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ऑन कर दीजिए। आपका इकतीस नंबर सवाल है, कौन सी गैस सबसे हल्की होती है? आपका ऑप्शन है A oxygen, B nitrogen, C hydrogen, D helium. आपका सही जवाब होगा सी हाइड्रोजन। आपका बत्तीस नंबर सवाल है, किस नदी में हीरे पाए जाते हैं? आपका ऑप्शन है ए गंगा नदी में, बी कावेरी नदी में, सी यमुना नदी में, डी बाघिन नदी में। आपका सही जवाब होगा डी बाघिन नदी में। आपका तैंतीस नंबर सवाल है, विश्व की सबसे लंबी दीवार कौन सी है? आपका ऑप्शन है A Great Wall of China, B एटीनी दीवार, सी कुतुब मीनार, डी लाल किला। आपका सही जवाब होगा A Great Wall of China. आपका चौंतीस नंबर सवाल है, नीला सेब कहाँ पाया जाता है? आपका ऑप्शन है ए भारत, बी चीन, सी जापान, डी पाकिस्तान। आपका सही जवाब होगा बी चीन। अगले सवाल आपके लिए, आप सभी लोग इसका जवाब कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आपका सवाल है, ताजमहल भारत के किस शहर में स्थित है? आपका ऑप्शन है ए आगरा, B Jaipur, C Udaipur, D Ajmer. आपका सही जवाब क्या होगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आप सही लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल को आप सभी लोग सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ऑन कर दीजिए।